रोज़ रोज़ एक ही तरह का नाश्ता, बड़ा इडली, पकौड़ी, डोसा खा खा कर आप परेशान हो गए हैं। तो आज मैं आप सबके लिए झटपट से बनने वाली एकदम नए तरह की नाश्ता की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। इडली, डोसा, बड़ा, पकौड़ी भूलकर रोज़ आप यही बनाना और खाना पसंद करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाना है।
तो सबसे पहले
हम घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो एक कप मैं ले रही हूँ पानी। आप जितना नाश्ता बना रहे हैं उसके हिसाब से पानी कम ज़्यादा ले सकते हैं। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक आगे भी पड़ेगी इसलिए नमक थोड़ा सा ही डालिएगा। और इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती कटी हुई और अच्छा से इसे मिला लेंगे ताकि नमक अच्छा से पानी में घुल मिल जाए। अब हम ले रहे हैं एक कप भर के सूजी। यहाँ पर बारीक सूजी मैं ले रही हूँ। एक कप पानी में ली हूँ, एक कप सूजी ली हूँ। अगर आप मोटा सूजी ले रहे हैं तो आप पानी डेढ़ कप लीजिएगा, क्योंकि मोटा सूजी जो है ना पानी थोड़ा ज़्यादा सोखती है, इसलिए पानी आप आधा कप बढ़ा दीजिएगा। अगर बारीक ले रहे हैं तो आप एक कप ही पानी का इस्तेमाल कीजिएगा, मतलब जितना सूजी है उतना पानी। अच्छा से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद में चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैं गैस पे पैन रख दी हूँ। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच तेल। जो भी तेल आप यूज करते हो तेल ले सकते हैं। तेल को गरम कर लेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे ही इस पेस्ट को पकाएंगे। तो इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए हम इस पेस्ट को पकाएंगे। तो पानी ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड, अगर पानी आप ज़्यादा डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा ये पेस्ट गीली हो जाएगी। इसलिए अगर सूजी बारीक है तो आप जितना सूजी ले रहे हैं उतना ही पानी लीजिएगा, इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलाते हुए सूजी को अच्छा से हम पकाएंगे जब तक सूजी में से पानी पूरी तरह से सूख न जाए और ये जो सूजी है ना आटा की डो की तरह ना हो जाए। तो सूजी को अच्छा से मिक्स करना है और अच्छा से सूजी को चलाते हुए इसे पका लेना है। गैस को बंद कर देना है और सूजी को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे जो हमने आटा बनाकर रखा है, और ढककर इसे हम रख देंगे। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए मैं तीन बॉयल किया हुआ आलू ली हूँ। आलू को मैश कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों की मदद से या चम्मच की मदद से आप मैश कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा इसे गुठलियाँ रहने देना है। आलू मैश हो गए हैं। अब हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाला बनाने के लिए मैंने वही पैन लिया है। दो चम्मच डाल देंगे इसमें तेल। तेल को अच्छा से गरम कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। एक चम्मच डाल देंगे इसमें राई। राई जैसे चटकने लगे इसी के साथ में हम डाल रहे हैं जीरा, धनिया और लाल मिर्च दरदरा कूट कर, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आती है। थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल देंगे और इसी के साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला। हल्का सा भूनेंगे, मसाला जलने ना पाए, गैस का फ्लेम एकदम लो ही रखेंगे। मसाला को हल्का सा भून लेंगे। मसाला देख सकते हैं हल्का सा पक गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे मैश किया हुआ आलू। बहुत चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हो जाती है आलू का और बनाना भी बहुत आसान है, झटपट से बन जाते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। कलछुला से दबाते हुए आलू को हल्का सा हम मैश करेंगे और अच्छा से मसाला में में मिला लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा सादा नमक डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, यानी स्वाद अनुसार नमक ही डालना है और थोड़ा थोड़ा करके डालना है नमक। नमक डालने के बाद में नमक को अच्छा से हम आलू में मिक्स कर लेंगे। नमक अच्छा से मिल गए हैं, आलू भी अच्छा से भुना गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती। धनिया की पत्ती को डालने के बाद में आलू में अच्छा से मिला लेंगे तो हमारी जो मसाला है बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत चटपटा लगते हैं। आप चाहे तो प्याज भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन बिना प्याज का भी बना सकते हैं। यहाँ पर आलू का मसाला ठंडी हो गई है। आलू का मसाला जब ठंडी हो जाए तो छोटा-छोटा इसको बॉल्स बनाकर तैयार कर लेना है। पहले इसका हम बॉल्स बना लेंगे ताकि नाश्ता बनाने में काफ़ी आसान हो। तो बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ में नहीं बनाना है, थोड़े छोटे-छोटे साइज़ में बनाना है बॉल्स। तो यहाँ पर सभी आलू का बॉल्स मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। और यहाँ पर जो सूजी है हल्का सा ठंडी हो गई है। अब इसे हम हाथों से मैश कर लेंगे, यानी गूँथ लेंगे ताकि ये जो सूजी है ना चिकना हो जाए। सूजी थोड़ा दरदरा होती है। जब आप इस तरह से गूँथ लेंगे तो सूजी एकदम मुलायम सॉफ्ट एकदम आटा की तरह बन जाएगी। तो सूजी देख सकते हैं अच्छा से गुथ गई है। अब थोड़ा-थोड़ा हम लोइयाँ तोड़ेंगे, बहुत बड़े साइज में लोइयाँ नहीं तोड़ेंगे, छोटे-छोटे लोइयाँ तोड़ेंगे और हाथों में लेकर इसे चिकना कर लेंगे और इसे पेड़ा का शेप बनाएंगे। उंगलियों से दबाते हुए इसे हम बढ़ा लेंगे। बढ़ाने के बाद में अब जो आलू का बॉल्स हमने बनाकर रखा है बीच में भरेंगे। उंगलियों से दबाते हुए अच्छा से इसे हम दबा कर पैक कर देंगे। ये बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे, अच्छा से इसे पैक कर दीजिएगा। हाथों में रखकर इसे गोल शेप में बनाएंगे। उसके बाद में इसे रोल की तरह इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप चाहे तो गोल शेप में भी बना सकते हैं या मेरे तरह रोल शेप में भी इस तरह से बना सकते हैं।
तो यहाँ पर पहली नाश्ता हमारी बनकर तैयार हो गई है। दूसरी भी मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। थोड़ा सा लोई को काटेंगे, हाथों में इसे लेकर पेड़ा का शेप देंगे, उंगलियों से दबाकर इसे बढ़ा लेंगे और आलू का मसाला बीच में भरेंगे। उंगलियों से दबाते हुए इसे हम अच्छा से पैक करके इसे रोल का शेप दे देंगे। इसी तरह से सभी नाश्ता को पहले हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो हमारी सभी नाश्ता बनकर तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं। अब हम स्टीम दिलाएंगे तो हमें एक जाली की छलनी लेना है इस तरह से। आप चाहे तो प्लेट में भी स्टीम दिला सकते हैं। और सभी नाश्ता को हम प्लेट में फैला देंगे। कढ़ाई में पानी में रख दी थी गर्म होने के लिए, जैसे गर्म हो जाए अब ये नाश्ता वाला जो प्लेट है ना, कढ़ाई में रख देना है और छः से सात मिनट तक इसे हाई फ्लेम पे स्टीम दिलाना है। पहले से सूजी पकी हुई है तो टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगी, पाँच से छः मिनट हो गई है, चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं सभी जो रोल है पक गई है। ये देखिए पूरी तरह से पक गई है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद में अब हम इसका तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए वापस मैं वही पैन ली हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार छोटी चम्मच के लगभग में तेल। तेल जैसे गर्म हो जाए, यहाँ पर हम सूखा नारियल को इसको पतला पतला काट लिए हैं, थोड़ा सा डाल देंगे। थोड़ा सा तड़के में कड़ी पत्ता डाल देंगे और हल्का सा इसे हम भून लेंगे ताकि थोड़ा सा ये जो नारियल है ना हल्का सा सुनहरा गोल्डन कलर हो जाए। दो हरी मिर्च चीरा लगा के डाल देंगे और इसको हम हल्का सा भून लेंगे। तो देख सकते हैं हल्का सा नारियल जो है लाल हो गए हैं। अब हम दो चम्मच डाल देंगे छोटी चम्मच से तिल। तो जो भी तिल आपके पास है सफ़ेद या काला ले सकते हैं, तिल की जगह आप राई भी डाल सकते हैं। अब ये नाश्ता हम डाल देंगे। नाश्ता डालने के बाद में आधी मिनट तक हम इसे चला लेंगे ताकि ये जो तिल है ना नाश्ता के ऊपर अच्छा से कोटिंग हो जाए। तो नाश्ता के ऊपर जो तिल है अच्छा से देख सकते हैं कोटिंग हो गया है। अब इसमें हम कुछ मसाला डालेंगे। तो थोड़ा सा हम कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे तीखा के लिए, थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे अच्छा कलर के लिए। आप चाहे तो काश्मीरी लाल मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे या आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या तो थोड़ा सा नींबू का रस भी निचोड़ कर डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और मीडियम लो टू फ्लेम पे चलाते हुए हम इस नाश्ता को हम भून लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक हम भून लेंगे ताकि ये जो नाश्ता है ऊपर हल्का सा ऊपर लाइट कलर आ जाए और हल्का सा लाल हो जाए। तो तीन से चार मिनट का समय हो गया, देख सकते हैं नाश्ता के ऊपर हल्का हल्का लाल हो गई है। ये देखिए नाश्ता के ऊपर पूरी तरह से मसाला अच्छा से कोटिंग हो गई है। नाश्ता बिल्कुल तैयार है। इस समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और लगा लेंगे प्लेट। सूजी आलू का ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और कम समय में कम तेल में ये नाश्ता बन जाते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा चटपटा और टेस्टी लगते हैं। आप पूरा का पूरा ऐसे ही नाश्ता खा जाएंगे, चटनी की बिल्कुल भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। डोसा, कचौड़ी, पकौड़ी, समोसा, इडली आप लोग खा खा कर अगर परेशान हो गए हैं तो एक बार ये नाश्ता ज़रूर से ट्राई करिएगा, आप सभी को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप चाहे तो बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं या सुबह शाम के जल्दबाजी में ये नाश्ता आप बना सकते हैं। बहुत healthy nasta है। अगर आज की हमारी Suji Aalu ka nashta आप लोग को पसंद आ रही होगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।